नमस्कार दोस्तो छोले बटूरे की दुकान कैसे शुरू करें इस बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं दोस्तो छोले वटूरा जो है वो एक street food है दूसरे कई street food की तरह ये भी लोगों में बहुत ज़ादा famous है लोगों को बहुत ज़ादा ये भी खाना बहुत पसंद आता है तो अगर आप इस business में आना चाहते हैं इस business को start करना चाहते हैं इसकी दुकान शौप शुरू करना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा इस business को start करने के लिए कितना investment लगेगा profit कितना देखने को मिलेगा location कैसी होनी चाहिए क्या क्या सामान आपको लगेगा license कौन सा लगेग और भी धेर सारी बाते इस वीडियो में इस बिजनस के बारे में हम जानेंगे तो वीडियो को देखते रहे पर आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि अगर आप चैनल पे नए आये हैं तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आगे मैं बिजनस टॉपिक के बारे में बात करते हैं तो दोस्तो सबसे पहली बात तो यह जो आपको ध्यान देना होगा वो यह है कि आपको छोला बटोरा बनाना आता है या नहीं आता है अगर आता है तो बहुत अच्छी बात है वरना आपको इसके लिए कारीगर यानि की कुक चाहिए की तलाश करनी होगी कुक का अरेंजमेंट करना होगा जिसे मंथली पेमेंट में आपको हायर करना होगा अब दूसरी जरूरी चीज जो है वो है लोकेशन तलाश करनी होगी लोकेशन आपको तै करना होगा जहां बिजनस स्टार्ट आप करना चाहते हैं उसके लिए लोकेशन आपको कैसा होना चाहिए ये टाय करना है तो location भीड़बार वाला होना चाहिए लोगों का आना जाना होता रहना चाहिए ऐसा location जैसे के bus stand, railway station malls के पास, school colleges के पास main market में, park, manदीर ऐसे कई location चौक चोड़ाह इस तरह के कई location जहाँ भीड़बार हो लोगों काना जाना होता रहता हो ऐसी जगा की तलाश करनी है ऐसी जगा आपको ढून के तै करनी है उसके बाद बारी आती है अगले स्टेप की आपने तै कर लिया लोकेशन आपने कुग भी रेडी कर लिया तलाश कर लिया अब अगली चीज जो है वो आपको रेडी करनी है वो क्या रेडी करनी है, क्या तय करनी है, तो आप इसे किसी शौप पे, दुकान पे स्टार्ट करना चाहते हैं, जिस लेकोशन जो लोकेशन आपने तय किया है, ढूंडा है, वहाँ पे किराय पे लेके दुकान शुरू करना चाहते हैं, या फिर आप स्टॉल लगाना चाहते यह आपको तैय करना है अब यह तैय कैसे होगा यह आपका बजट तैय करेगा आपके पास कितना पैसा है इन्वेस्ट करने के लिए उसके उपर भी निर्वर होगा तो आपको यह तैय करना है कि आप ठेले पे शुरू करना चाहते हैं या फिर रेंट पे एक दुकान किराय प कि भाई क्या क्या सामान आपको चाहिए होगा इस बिजनस के लिए क्योंकि बरतन वगेरा और भी बहुत सार चीज होते हैं जो आपको चाहिए होगा तो वह क्या क्या चीज होते हैं तो देखिए कुछ बरतन आपको लगेंगे जैसे कि मतलब कढ़ाई हो गया पतिले वगेरा हो गए और भी कुछ बर्तन है साथी प्लेट्स अग अब आप चप़ेंगे आप इस्टील के प्लेट्स रखना चाहते हैं या पिर वो उực पमेसा लगेत हैं कई तरह कंसरपलेट्स रखना है इस तरह कि कई चीजे हैं वो आपको टाय करनी है मतलब आपको औरेंज करना है, खरीदना है साथ ही आपको गैस चूला लगेगा खाना आप जो बनाएंगे, छोला बटोरा जो बनाएंगे, वो किसमें बनाएंगे तो उसके लिए गैस, चूला इस्टोब, ये सब आपको विवस्था इसकी करनी होगी साथ ही आपको कस्टमर्स जो आपके शॉप में, दुकान में, स्टॉल पे ठेले पे जो भी आएंगे उनको आप बैठने की सुविधा दीजिए, ये बहुत जादा आपके लिए कारगर साबित होता है क्योंकि कई जगा आप देखिएगा, वैसे तो लोग खड़े-खड़े भी खा लेते हैं लेकिन अगर आप उन्हें बैठ के खाने की सुविधा दे रहे हैं, तो वो जादा संतुष्टी भरा होता है तो आपको कुछ चेर टेबल की भी विवस्ता करनी होगी, वो भी आपको खरीदना होगा प्लास्टिक वगेरा का जो आता है, वो भी आपको खरीदने होगे तो आप अगर चाहें तो आप अपने एरिया में, अपने शहर में आप जाकर छोले बटूरे के जो भी ठेले, स्टॉल्स, ये सब हैं, वहाँ पर आप जाकर देख सकते हैं कि उनको क्या-क्या बरतन वो यूज कर रहे हैं, किस तरह से वो अपना प्रेजंटेशन अन्होंने रखा हुआ है क्या-क्या उनको जरूरी पढ़ा हुआ है, समान वो आप देख सकते हैं, उससे आपको आपको आइडिया हो जाएगा अगली चीज जो होती है वो है कि जैसे मैं ने कहा तो देखे इसमें क्या लेना हो गाँ अगर आप इसे बड़े लेवल पर स्टार्ट कर रहे हैं कोई शौप मतलब रेंड पर लेके या आपका अपना ही शौप है उस पर तो आप स्टार्ट कर रहे हैं तो उस कंडिशन में आपको जो है FSSAI का लाइसंस लेना पड़ता है जो कि फूड लाइसंस है और फूड रिले छोटे लेवल से शुरू होता है तो उसमें छोटे लेवल पर आपको लेसंस नहीं लेना है लेकिन फिर फिर अगर आप precaution के तौर पर आप कहते हैं कि आने वले टाइम में जब बिजनस आपका जम जाएगा तो आपको लेना ही है तो अब शुरुवात में अगर बनवाना बना सकते हैं लेकिन आने वले टाइम में जब आपका बिजनस अच्छा से चलने लगे जम जाए आप तब भी बना के रख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है लेकिन छोटे लेवल पर शुरुवाती टाइम पर नहीं लगता है खैर ये भी हो गया अब अगली चीज जो है वो य जान देना हो है कि payment जो mode होता है अब हर कोई आज की तारीख में cash नहीं करता है बहुत लोग होते हैं जो online transaction करना पसंद करते हैं जैसे के Paytm, phone पे, Google पे, Amazon पे तो आपको ऐसे online transaction की सुविधा भी अपने stall पे, अपने ठेले पे, अपने shop पे आपको सुविधा जो है उपलब अब इसमें जो main चीज आती है वो है investment कि आप कितना investment के साथ शुरुवात करना चाहते हैं आपके पास कितना investment है आपका budget कितना है तो देखिए छोटे label पे अगर आप इससे start करते हैं तो 15-20,000 के अंदर सारा सामान, भरतन, ठेला, stall, यहां तक की raw material यह सब कुछ आ जाता है और आप इस amount के साथ easily start कर सकते हैं यह low investment business है अगर आप इसे थोड़ा सा upgrade करते हैं कोई shop rent पे लेके आप start करते हैं तो देखिए shop rent पे लिजिएगा तो उसका जो advance में पैसा देना पड़ता है वो हो गया और मंधली जो उसका rent हो गया वो extra तो यह extra पैसा अगर आप जोड़ करते हैं तो आप 15-20,000 के अंदर सारा समान सब कुछ complete करके आप start कर सकते हैं तो यह हो गया अब बात करते हैं कि profit इसमें कितना देखने को मिलेगा तो देखिए profit जो है इसमें बहुत ही अच्छा खासा होता है अगर आप मान के चलिए तो भी मैं आपको एक मंधली के हिसाब से बता रहा हूं तो 25-30,000 शुरुवाती टाइम में आप इस business से easily कमा सकते हैं पर जैसा मैंने कहा था कि location प्राइम location हो अच्छा खासा भीडवाड़ा वाला area हो और फिर क्या होता है कि मतलब business जो है वो आपको जमने थोड़ा सा देने time लगता है कुछ time लगेगा थोड़ा time दीजिए business जमने दीजिए उसके बाद जो है आपको अच्छा खासा investment मतलब जो investment आपने किया है उससे चार गिना पाँच गुना आपको पर मंत income आपको देखने को मिलेगा ऐसा है ये business ये in short अगर मैं समझाने को कहूं तो 25-30,000 शुरुवाती time पर आपको वैसे ही देखन जैसे जैसे sale बढ़ेगी income बढ़ेगा और ये income जो है आपका 50,000, 60,000, 90,000 तक चला जाता है तो अच्छा खासा profit जो है इसमें आपको देखने को मिलता है और कम amount के साथ आप investment के साथ आप आईए और अच्छा खासा इसमें कमाईए ऐसा business है लेकिन अब ये सारी चीज़े त वो है खाने की quality, hygiene आपको maintain करना है यानि कि साफ सफाई का ध्यान देना है आपको अपने वेभार आपको अपने customers के साथ अच्छा रखना है जो rate है जो आप बेच रहे हैं जिस rate पे वो rate जो है वो दूसरों से थोड़ सा आपको reasonable रखना है यानि कि आपको quality maintain करनी है, hygiene maintain करना है अपना वेभार maintain करना है rate अच्छा रखना है सारा कुछ अच्छा रखना है जिससे कि आपको दूसरे से जाजा जो है लोगों का attention मिले ज्यादा से ज्यादा customer आपके पास आए और आपका sale ज्यादा से ज्यादा हो और आपका business जो है जल्दी से जल्दी जम जाए इन एक जगा से बेच के मतलब एक बेचता है एक खरीदता है तो इनके जरीए आप अपने business को register करके online भी अपने business को आप run कर सकते हैं और इसके जरीए भी एक extra income आप कमा सकते हैं मतलब offline जो customers आपके पास आएंगे वो तो आएंगे ही साथ ही zomato srigi के जरीए भी जो customers आपको मि जाएगा तो वो भी आप add जरूर करें उसके जरीए भी अपने business को run जरूर करें अपने product को बेचे तो उससे भी आपको एक extra income है वो आपको मिलेगा तो दोस्तों ये है एक छोटा सा तरीका जिसके जरीए आप जो है छोले बटूरे का business जो है बहुत ही आसानी से start कर सकते है और अच्छा खासा मंथली income आप कर सकते हैं अपने पैरों पे खड़े हो सकते हैं अपना अलग पहचान बना सकते हैं और जैसा कि मोदी साब कहते हैं कि आत्म निर्भर भारत तो आप आत्म निर्भर बन सकते हैं एक अच्छा सा income generate कर सकते हैं इस business के जरीए तो कैसा लगा यह information आपको जरूर कहिएगा जरूर बताइए का comment box में जाके अगर अच्छा लगे तो मैं फिर से कहता हूँ वीडियो को like कर दीजेगा और अगर नए आये हैं तो subscribe कर लिजेगा क्योंकि मैं इस तरह के ideas लाता रहता हूँ आप सभी लोगों के लिए तो मिलते हैं अगले व अगर नए आटाए